मैं न कभी हरा हूँ, न कोई हरा पाएगा, मुझे मोत को छुने की चाहत है, भला कैसे कोई डरा पाएगा। यह जिन्दगी बहुत ही हसीन है दोस्तों, बस हम इसे गुजारने के अलग-अलग रास्ते नहीं खोशतें। और जो रास्ते खोश लेता है, उसको यह जिन्दगी इतनी हसीन लगने लगती है, कि फिर वो यहां से जाना ही नहीं चाहता। हमेशा मनुश्य को परचाई और आईने की तरह दोस्त बनाने चाहिए, क्योंकि परचाई कभी साथ नहीं चोड़ती और आईना कभी जूट नहीं बोलता। और हाँ दोस्तो, अगर कोई मनुश्य आपको केवल जरूरत पढ़ने पर ही याद करता है, तो उस बात का बुरा मत मानो, क्योंकि दिये की जरूरत तब ही पढ़ती है, जब हमारे चारों तरफ अंधेरा होता है। और दोस्तो, किसी की भी खुबसूरती पर मरने से पहले, ये जानलो की धोका उस फल का नाम होता है, जो असानी से किसी भी बजार में मिल जाता है, और बहुत ही खुबसूरत होता है। जो व्यक्ति समझदार होता है, वो खुद गलतिया नहीं करता, बलकि दूसरों की गलतियों से ही सब कुछ सीख लिया करता है, इसलिए खुद गलतिया कम करो और दूसरों की गलतियों से जिन्दगी जीना सीखो। ना जाने कितनी बार खुशी की चाहा में अश्क बहाया है तब जाकर ये दर्द में मुस्कुराने का हुनर आया है हार को तू मानना जीत को तू ठान ले मंजिल है सामने इनको तू पहचान ले जिंदगी में आगे बढ़ता जा पत्थरों का सीना चीर के रास्ता बनाता जा होसले ना है कम दुनिया को ये दिखाता जा मुश्किल रास्तो पर भी मंजिले सजाता जा कौन कहता है खुदा तुद से खफा है ये कौन कहता है कि वक्त बेवफा है इन बातों से तू खुद को संभाल ले हार को तू मानना जीत को तू ठान ले मंजिल है सामने इनको तू पहचान ले और दोस्तों मुझ से माफ करने में किसी को वक्त नहीं लगता पर दिल से माफ करने में उमर बीच जाती है इसलिए दिल कभी किसी का मत दुखाओ, हर किसी के पास अपने दुख है, आप मिल बाट कर जीलो ना यार और हाँ, कभी भी इन चार बातों में शरम और संकोश मैसूस मत करना पुराने कपड़े, गरिब मित्र, बुड़े माता पिता और सरल जीवन शैली इन बातों में यदि शरम नहीं देखोगे, तो कभी आपको दुख का सामना नहीं करना पड़ेगा एक दर्द छुपा हो सीने में, तो मुस्कान अधूरी लगती है जाने क्यों बिन तुमारे हर शाम अधूरी लगती है वैसे अगर तुम्हें कोई छोड़ जाए, तो खफा मत होना क्योंकि जिसको रिष्टा निभाना होता है, वो हजार गलतियों पर भी माफ कर देता है और जिसे साथ नहीं रहना होता, वो एक गलती पर भी साथ छोड़ जाता है हम सब को कभी न कभी इन लाइन्स का सामना करना ही पड़ता है कि कभी कभी हम सोचते हैं इससे पहले मिले होते और कभी सोचते हैं कि इसको बाद में मिले होते और कभी सोचते हैं कि इससे ना मिलते तो अच्छा होता अगर आपका सामना भी इन लाइन से हुआ है तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं हर कोई चाहता है कि कोई फिकर मंद हो मरना कोई कहां ठीक होता है एक जरा से हाल पूछने से इस दुनिया में लगबग 800 तरह के खेल खेले जाते हैं पर ना जाने हर कोई भावना और दिल से खेलना क्यूं पसंद करता है और अगर आप हर किसी को माफ कर देते हो तो इसी अपनी कमजोरी मत समझना क्योंकि आपका हर बार लोगों को माफ करना ये साबित करता है कि आप एक खुबसूरत दिल के मालिक हो आपको हमेशा आपकी सोच ही बड़ा बनाती है अगर गुलाब की तरह खिलना चाते हो तो काटों के साथ तालमेल बैठाना आपको सीखना ही होगा जाने क्या मुझ से जमाना चाता है मेरा दिल तोड़ कर मुझे ही हसाना चाता है जाने क्या बात जलगती है मेरे इस चेहरे से हर शक्स मुझे आजमाना चाता है और दोस्तो कभी अपने आपको किसी के आगे जुकाना मत क्योंकि अगर बिकने पे आ जाओ तो घट जाते हैं दामक्सर ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है और अपना आज जीना आपको सीखना ही होगा दोस्तो क्योंकि किसी ने क्या खूब का है कि मैं कल को तलाशता रहा दिन बर मैं कल को तलाशता रहा दिन बर और शाम होते होते मेरा आज डूग गया उम्र छोटी है तो क्या जिन्दगी का हर एक मनजर देखा है फरे भी मुस्कुराहटे देखी है बगल में खंजर देखा है और अगर कोई आपसे पूछे कि तू उदास क्यों रहता है तो कहा देना मैं उदास नहीं हूँ बस मरम मते चल रही है जिन्दगी की इसलिए जरा खामोश हूँ अब समझ लेता हूँ मीठे लवजों की कड़वाहट हो गया है जिन्दगी का तजरुबा थोड़ा थोड़ा और ये सबसे प्यारी शायरी है कि हम उनसे तो लड़ लेंगे जो खुले आम दुश्मनी करते हैं लेकिन उनका क्या करें जो लोग मुस्कुरा के दर्द देते हैं बड़े अजीब दुनिया के मेले हैं दिखती तो भीड है पर चलते सब अकेले है और हाँ दोस्तो फूक मारकर हम दिये को भुजा सकते हैं पर अगरबत्ती को नहीं क्योंकि जो महकता है उसे कोन भुजा सकता है और जो जलता है वे खुद भुज जाता है इसलिए दोस्तो किसी से जलो मत सिर्फ महको और जो जल रहा है वो एक दिन खुद भखुद भुज जाएगा दोस्तो जिन्दकी को जीना आप ही के आतों में है दुख दर तो आते रहते हैं उनसे निकलने का उनर आपको आना ही चाहिए आशा करता हूँ ये दिल चुजाने वाली बाते आपको बहुती ज्यादा सुकून देगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना मत बूलना मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद